Hey guys, welcome back to my channel Bansal Biology. आज का जो वीडियो है इसमें हम NORTHERN BLOT को देखने वाले हैं। NORTHERN BLOT जो है हम बेसिकली करते हैं आरएनए को डिटेक्ट करने के लिए। यहाँ पर NORTHERN BLOTTING बेसिकली आरएनए के लिए है। अगर हम यहाँ पे देखें तो ये एक्सप्रेशन बताता है डीएनए का। हमें पता है यहाँ पर डीएनए हमारे पास प्रेजेंट होता है, जिसपे अगर ट्रांसक्रिप्शन होगा तो डीएनए से क्या बनता है, आरएनए बनता है। अब यहाँ पर हमें देखना है कि हमारे पास कोई अगर स्पेसिफिक जीन है तो वो कितना एक्सप्रेस हो रहा है, क्या वो ज़्यादा एक्सप्रेस हो रहा है, क्या वो कम एक्सप्रेस हो रहा है। तो हम ये कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, हम आरएनए से हम एमआरएनए का देख सकते हैं कि एमआरएनए का कितना अमाउंट प्रेजेंट है। इन चीज़ों से हम देख सकते हैं। हम ये भी देख सकते हैं कि कोई डीएनए एक्सप्रेस हो भी रहा है या नहीं हो रहा है। अगर समझे मेरे पास कोई एक स्पेसिफिक जीन है, मुझे ये चेक करना है कि ये एमआरएनए बना भी रहा है या नहीं बना रहा है, तो इस कंडीशन में हम देख सकते हैं। जैसे कि अगर मैं कैंसर सेल की बात करूं तो कैंसर सेल के टाइम पे कुछ जीन्स होते हैं जिनको हम बोलते हैं tumour suppressor gene. Tumour suppressor gene का काम होता है सप्रेस करना कैंसर को। तो ट्यूमर सप्रेसर जीन हो सकता है कि कैंसर के टाइम पे ही एक्सप्रेस ही ना हो रहे हो, हो सकता है इनका एमआरएनए बन ही रहा, बन ही नहीं रहा हो। तो ऐसे सेल्स में इनका एक्सप्रेशन देखने के लिए मैं कर सकती हूँ और ऐसे डिफरेंट डिफरेंट जगह पे मैं यूज़ कर सकती हूँ जहाँ पे मुझे जानना है कोई जीन एक्सप्रेस हो रहा है या नहीं हो रहा है। जैसे हम आरएनए को एक्सट्रैक्ट करेंगे, आरएनए को एक्सट्रैक्ट करने के लिए हम एफिनिटी क्रोमैटोग्राफी का यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको इस क्रोमैटोग्राफी के बारे में नहीं पता है तो मेरे, मेरे यूट्यूब चैनल पे अपलोडेड है इसके बारे में, आप इसको देख सकते हैं। एफिनिटी क्रोमैटोग्राफी को यूज करके हम आरएनए को एक्सट्रैक्ट करेंगे। एक बार हमने यहाँ पे आरएनए का एक्सट्रैक्शन कर लिया है, फिर हम उसको सेपरेशन करेंगे। सेपरेशन किस बेसिस पे होगा, साइज के बेसिस पे सेपरेशन होगा। अगारोज जेल हम यूज करेंगे ताकि सेपरेशन हो सके, जिसमें जो आरएनए जिसका लो मॉलिक्यूलर वेट होगा वो दूर तक जाएगा और जिसका मॉलिक्यूलर वेट हाई होगा वो ज़्यादा दूर तक जा नहीं पाएगा क्योंकि उसका मॉलिक्यूलर वेट हाई है। इसी के साथ साथ मैं यहाँ पे अगारोज जेल में डीनेचरिंग बफर यूज कर रही हूँ फॉर्मेल्डिहाइड, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि जो आरएनए प्रेजेंट है वो इस तरीके से कुछ सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स बना ले, तो मुझे यहाँ पर ये सारे सेकेंडरी स्ट्रक्चर्स नहीं चाहिए, तो इसलिए मैं यहाँ पर क्या करूँगी, डीनेचरिंग बफर यूज करूँगी ताकि ये जितने भी बॉन्ड्स अगर कुछ बन रहे हैं तो उनको तोड़ सके और मुझे यहाँ पर आरएनए प्रोवाइड करवा सके। एक बार मैंने यहाँ पर जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस कर ली, उसके बाद मैं जेल इलेक्ट्रोफोरेसिस को कंटिन्यू नहीं कर सकती, यानी कि मैं इस जेल को आगे नहीं ले जा सकती क्योंकि जेल काफ़ी फ्रेजाइल होता है, आगे का रिएक्शन मैं इस जेल पे करवा नहीं पाऊंगी। तो मुझे इन आरएनए को क्या करना पड़ेगा, किसी और जगह किसी और मेम्ब्रेन पे ट्रांसफर करना होगा जिसपे मैं पूरा एक्सपेरिमेंट आगे का कर सकूं। अब यहाँ पर मैं इस जेल की एग्जैक्ट कॉपी बनाऊंगी, एग्जैक्ट इस जेल की मैं यहाँ पे कॉपी बनाने वाली हूँ। जैसे कि अगर समझे इस हाथ पे मैंने इंक लगाई और इसको अगर मैंने इस तरीके से किया, प्रेस किया, तो यहाँ की जो इंक है वो यहाँ पे ट्रांसफर हो जाती है। सेम कुछ ऐसा मैं करूंगी ताकि यहाँ पे ट्रांसफर हो सके।
ट्रांसफर किसके पे करने वाली हूँ मैं? नाइलॉन पेपर पे या फिर नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर पे या फिर डीबीएम पेपर पे मैं ट्रांसफर करने वाली हूँ। यहाँ पर आरएनए है और यहाँ पर पेपर। अब ट्रांसफर करने के लिए मैं क्या यूज करूंगी, ऊपर से मैं प्रेशर लगाने वाली हूँ। यहाँ पर क्या होगा, आप देखिए यहाँ पर मैंने कंटेनर रखा है जिसमें बफर रखा है, बफर के ऊपर प्लेटफॉर्म है, फिर इसके ऊपर मैंने एक पेपर रख दिया है। पेपर क्या करेगा, इस बफर को इस तरीके से एब्जॉर्ब करेगा और प-, जो ब-, ये बफर है ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। मूव क्यों करेगा ऊपर की तरफ, क्योंकि ये ऊपर से आ रहा है प्रेशर। प्रेशर के आने की वजह से यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पर कैपिलरी एक्शन जनरेट होगा। कैपिलरी एक्शन जनरेट होने की वजह से जो बफर है ये ऊपर की तरफ मूव करेगा। अब यहाँ पर ऊपर की तरफ जैसे जैसे बफर मूव करते जाएगा वैसे वैसे वो जेल पे पहुंचेगा और जेल से वो मेम्ब्रेन की तरफ भी जाएगा। तो यहाँ पर बफर जब ऊपर की तरफ मूव करेगा ना, तो ये आरएनए मॉलिक्यूल्स को भी क्या करने वाला है, अपने साथ साथ ऊपर लेकर जाएगा, जिसकी वजह से जो आरएनए है वो जेल से कहाँ ट्रांसफर हो जाएंगे, मेम्ब्रेन पे ये ट्रांसफर हो जाएंगे। अब यहाँ पर एक बार मेम्ब्रेन के पास आरएनए आ जाएगा तो अब हम इन सब चीज़ों को क्या करेंगे, हटा देंगे। अब हमारे पास यहाँ पर क्या है, ये जो हमारे पास नाइट्रोसेल्यूलोज फिल्टर है इसके पास मेरा आ चुका है आरएनए, इसके पास अब नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर के पास है आरएनए। अब मुझे इस आरएनए को यहाँ पर नाइट्रोसेल्यूलोज पेपर पे फिक्स करना है, क्योंकि लिए मैं नहीं चाहती कि आगे का अगर एक्सपेरिमेंट हो तो मेरा आरएनए वॉश ऑफ ही हो जाए। मुझे चाहिए आरएनए प्रोमिनेंटली प्रॉपर प्रेजेंट हो स्पेसिफिक जगह पे, तो इसलिए मैं आरएनए को फिक्स कर दूंगी इस मेम्ब्रेन पे। क्या कर सकती हूँ, या तो मैं यूवी लाइट को यूज कर सकती हूँ या फिर मैं हीट को यूज कर सकती हूँ, जो हेल्प करेगा इसको ज्वाइन करवाने में, इसको प्रॉपर फिक्स करने में आरएनए को मेम्ब्रेन के साथ। एक बार यहाँ पर फिक्स हो गया, अब मेरा यहाँ पर एक्चुअल स्टेप आ रहा है जब मैं फाइंड आउट करूंगी कि मेरे पास, मेरे को जो स्पेसिफिक आरएनए चाहिए क्या वो यहाँ पे प्रेजेंट भी है या नहीं है। तो इसके लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, प्रोब को यूज करेंगे। प्रोब क्या होता है, प्रोब एक सिंगल स्ट्रैंडेड मॉलिक्यूल होता है जो कि यहाँ पर स्पेसिफिक सीक्वेंस से जाके अटैच हो सकता है। समझे, मैंने कहा प्रोब के पास कुछ इस तरीके का सीक्वेंस प्रेजेंट है और अगर मैंने यहाँ पर जो आरएनए दिए हैं उनमें से किसी आरएनए के पास इसका कॉम्प्लीमेंट्री सीक्वेंस अगर प्रेजेंट होगा तो ये उससे जाके अटैच हो जाएगा। अब यहाँ पर जो प्रोब है उसको मैं यहाँ पे पुट कर दूंगी ताकि वो जो स्पेसिफिक जगह उसको कॉम्प्लीमेंट्री मिले वहां पे जाके वो हाइब्रिडाइज हो जाए। बाद में जो एक्स्ट्रा प्रोब होंगे उसको मैं बफर को यूज करके क्या कर दूंगी, एक्स्ट्रा प्रोब को मैं वॉश ऑफ कर दूंगी, क्योंकि जो सिर्फ अटैच हुए मुझे सिर्फ वही चाहिए।
अब यहाँ पर ये अटैच हुए या नहीं हुए मुझे कैसे पता चलेगा? इसके लिए मुझे कुछ तो रिजल्ट चाहिए, कुछ तो मुझे यहाँ पे चाहिए जिससे मैं पता लगा सकूं। तो यहाँ पर हम ये जो प्रोब है उसको लेबल कर देते हैं, या तो हम radio iso radio active isotope से इसको लेबल कर देंगे, या फिर हम इसको किसी ल्यूमिनेसेंट सब्सटेंस से लेबल कर सकते हैं, ल्यूमिनेसेंट सब्सटेंस से भी लेबल कर सकते हैं। दोनों ही कंडीशन में हमें यहाँ पर क्या मिल जाएगी, हमें यहाँ पे रिजल्ट मिल जाएगा। अगर मैं रेडियो एक्टिव आइसोटोप यूज कर रही हूँ तो मुझे यहाँ पे रेडियो एक्टिविटी मिल जाएगी। केमिलुमिनेसेंस मॉलिक्यूल अगर मैं यूज कर रही हूँ तो ये एक सबस्ट्रेट होगा। यहाँ पर मुझे उसके बाद क्या पुट करना पड़ेगा, एक एंजाइम पुट करना पड़ेगा जो कि इस सबस्ट्रेट को प्रोडक्ट में चेंज कर दे, और ये प्रोडक्ट कैसा हो, कलर्ड प्रोडक्ट हो। तो मुझे यहाँ पे पता चल जाए अच्छा कलर्ड प्रोडक्ट आया यानी कि रिजल्ट आया है। इसको हम किस तरीके से चेक कर सकते हैं, इसको हम एक्सरे देके चेक कर सकते हैं, ऑटो रेडियोग्राम देके हम चेक कर सकते हैं। अगर मुझे यहाँ पर दिखे स्पेसिफिक स्पेसिफिक मुझे दिख रही है, यहाँ पे बैंड्स दिख रहे हैं, इसका मतलब है कि जो प्रोब है इन आरएनएज के साथ जाके अटैच हो चुका है। अब यहाँ पर अगर ये आरएनए प्रेजेंट है जो मुझे चाहिए, यानी कि एक्सप्रेशन हो रहा है जीन का, जीन का एक्सप्रेशन हो रहा है, इसकी वजह से मुझे यहाँ पे ये रिजल्ट मिला है। और अगर मुझे यहाँ पर कुछ ऐसा रिजल्ट नहीं देखने को मिला, कोई रेडियो एक्टिविटी नहीं मिली, कोई बैंड नहीं मिला, इसका मतलब है कि जीन एक्सप्रेशन नहीं हो रहा है। तो इस तरीके से गाइस हम यहाँ पर ये चेक कर सकते हैं और इस तरीके से हम NORTHERN BLOTTING करते हैं। I hope आपको ये वीडियो अच्छे से समझ में आ गया होगा। If you if you like this video, do not forget to subscribe my channel and share this video with all your friends. Thank you so much.